Hello everyone, welcome to Study Tube. इस वीडियो में हम लोग इस सीरीज का पार्ट 49 देखेंगे। पार्ट 48 तक हम लोग ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। इस सीरीज में हम लोग सामान्य विज्ञान के उन सारे प्रश्नों का रिवीजन कर रहे हैं जो पूछे गए थे railway group d 2018 के अंदर। ये जो हमारा पार्ट 49 है, इस पार्ट 49 के साथ जो हमारा ये वॉल्यूम 2 चल रहा है ये समाप्त हो जाएगा। वॉल्यूम 1 हम लोग समाप्त कर चुके हैं, वॉल्यूम 2 ये हमारा आज समाप्त हो जाएगा इस 49 के साथ। उसके बाद हमारा बचेगा वॉल्यूम 3। इस वॉल्यूम 1 में हम लोगों ने 910 सवाल करे थे। इस वॉल्यूम 2 में हम लोग 610 सवालों को लगभग कर लेंगे। इस पार्ट 49 के साथ 610 615 सवालों को कर लेंगे। तो बाकी के जो भी सवाल इसमें बचे हुए हैं, देखो ये वॉल्यूम 1 है, इसमें 1000 सवाल, इस वॉल्यूम 2 में 1000 सवाल और इस वॉल्यूम 3 में 1000 सवाल। और ये सारे ही जो वॉल्यूम्स हैं ये इस वाले पीडीएफ के अंदर आपको मिल जाएगा। अगर आपने बाई किया होगा तो आपको ये चीज़ पता होगा, अगर आप बाई करते हो तो आपको इसमें ये सारे के सारे जो 3000 सवाल हैं जो railway group d 2018 में पूछे गए थे, ये तीन वॉल्यूम्स के अंदर इस वाले एक पीडीएफ के अंदर मिल जाएगा। इस पीडीएफ के अंदर सामान्य विज्ञान के वो सारे प्रश्न हैं जो पूछे गए थे RRB JE CBT-1 2019 में। उसके बाद RRB ALP technician 2018 के अंदर जो सामान्य विज्ञान पूछे गए थे सवाल 500, ये मिल जाएंगे। और जेई 2019 में सामान्य ज्ञान के भी सवाल पूछे गए थे, ये भी आपको इसमें मिल जाएंगे। और इसमें जो ये सामान्य विज्ञान है और ये जो सामान्य विज्ञान है जेई, जेई में और एलपी टेक्नीशियन में जो पूछे गए थे, इनका सोल्यूशन ऑलरेडी अपलोडेड है। और group d का हमारा चल रहा है जिसमें कि वॉल्यूम 1 मैं कंप्लीट करवा चुका हूँ, वॉल्यूम 2 हमारा चल रहा था, ये 49 आज के इस वीडियो से समाप्त हो जाएगा वॉल्यूम 2। तो जो भी सवाल इसमें बचते हैं, जैसे मैंने कहा कि 610 सवाल कंप्लीट हो जाएंगे हमारे इस पार्ट 49 के साथ। तो जो हमारा सवाल इसमें 390 बच रहे हैं, ये वो सवाल है जो रिपीटेड है, एक ही सवाल कई तरह के पूछे गए हैं, थोड़ा बहुत चेंज करके, तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, आप उसको आराम से बना दोगे। तो इस ये जो सारे सवाल हैं ये आप आसानी से बना देंगे अगर आपने अभी तक इस पूरे वीडियो को, इस पूरे सीरीज को अगर आपने अभी तक देखा होगा तो ये सारे ही सवाल आप बना देंगे। तो इसके लिए आप बिल्कुल भी टेंशन मत लेना कि ये सारे सवाल कैसे बनेंगे, और बिल्कुल भी अपना कॉन्फिडेंस डाउन मत करना कि इसमें 610 सवाल हुए हैं तो बाकी के सवाल नहीं करवाए गए हैं तो ये आपसे नहीं बनेंगे, आपसे आरा-, आराम से बन जाएंगे बिल्कुल। आप इसके लिए टेंशन मत लो। अगर आपके पास पीडीएफ है तो आप चेक कर सकते हो। इस 610 सवाल के साथ आपके ये पूरे 1000 सवाल कवर हो जाएंगे, क्योंकि आप भी जानते हैं कि बहुत सारे सवाल ऐसे हैं जो रिपीटेड हैं, जो न्यूमेरिकल्स हैं वो एक ही टाइप के न्यूमेरिकल्स बहुत बार पूछे गए हैं। तो इस 390 में तो काफ़ी सारे न्यूमेरिकल्स ही हैं। तो जो हमारा अगला वीडियो होगा ये वॉल्यूम, अ, 3 होगा, वॉल्यूम 3 से होगा। एक चीज़ और मैं आपको यहाँ पर बता दूँ, जैसे मान लो कि ये आपका पूरा एग्जाम का ड्यूरेशन था, जितने महीना एग्जाम चला हो, ये पूरे को मैंने इस लाइन पे डाल दिया। ये आपका स्टार्टिंग है और ये आपका एंड है। जो वॉल्यूम वन में आपने सवाल देखा ये यहाँ से था, यानी कि स्टार्टिंग वाले से था। स्टार्टिंग में जो भी शिफ्ट्स हुए थे वहाँ से सारे सवाल थे वॉल्यूम वन के अंदर, वॉल्यूम वन के अंदर। वॉल्यूम टू में जो सवाल है वो यहाँ से था, वॉल्यूम टू में यहाँ से था, यानी कि एंड से था। अंतिम के शिफ्ट्स में जो एग्जाम्स हुए थे उनमें जो सवाल पूछे गए थे ये वॉल्यूम टू के अंदर था। जो आप वॉल्यूम थ्री में देखोगे ये यहाँ से होगा। कुछ सवाल आपको यहाँ से मिल जाएगा एंड वाले शिफ्ट से, वॉल्यूम थ्री के अंदर नाइन्टी परसेंट जो सवाल है वो यहीं से मिलेगा आपको, बीच वाले शिफ्ट से मिलेंगे आपको सारे सवाल वॉल्यूम थ्री के अंदर। यानी वॉल्यूम थ्री के अंदर आपको वॉल्यूम टू के रिस्पेक्ट में थोड़े आसान सवाल दिखेंगे क्योंकि ये बीच वाले शिफ्ट्स में पूछे गए हैं। आगे सवालों पर आने से पहले आपके लिए एक सवाल है जिसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में करेंगे। न्यूट्रॉन पर आवेश होता है, परमाणु के नाभिक में प्रोटॉन होते हैं, न्यूट्रॉन होते हैं। तो न्यूट्रॉन के ऊपर कितना आवेश होता है, कितना चार्ज होता है, ये आपको बताना है। ये आपके सामने विकल्प है ए बी सी डी। कौन है इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में लिख करके देंगे। आते हैं पार्ट 49 के पहले प्रश्न पर, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 1496। कच्चा तेल डैश होता है। कच्चा तेल बोले तो क्रूड ऑयल। क्रूड ऑयल जो आप पेट्रोल या फिर डीजल यूज करते हो, ये दूसरे देशों से मंगवाया जाता है हमारे देश के अंदर। तो ये जो पेट्रोल आप यूज करते हो ये इस फॉर्म में नहीं होता है, कच्चे तेल के रूप में होता है। कच्चे तेल के रूप में हमारे इंडिया में मंगाया जाता है और फिर इसको रिफाइन किया जाता है, उसके बाद आप लोग या फिर हम लोग इसको यूज करते हैं। तो जो पेट्रोल का दाम होता है उसमें रिफाइनिंग का जो कॉस्ट आता है, रिफाइनिंग में जो भी लागत होता है उसको भी उसमें शामिल किया जाता है। तो ये जो कच्चा तेल होता है ये गंधयुक्त पीले या काले रंग का तरल होता है। सी हमारा आंसर हो जाएगा, गंधयुक्त यानी कि इसमें स्मेल होता है, स्मेली होता है। यह अवधारणा कि एक तत्व के सभी परमाणु समान होते हैं को डैश की खोज से गलत सिद्ध किया गया था। डाल्टन ने कहा था कि एक तत्व के सभी परमाणु समान होते हैं, लेकिन ये चीज़ गलत साबित हो गया जब समस्थानिकों का पता चला। जैसे आप जानते हो हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक होते हैं, one H one, one H two, one H three, protium, deuterium, tritium, one H three. यहाँ देखो ये एक ही तत्व के सारे परमाणु हैं। कौन से तत्व के? हाइड्रोजन के। हाइड्रोजन के ये तीन अलग अलग परमाणु हैं। देखो परमाणु संख्या एक, परमाणु संख्या एक, परमाणु संख्या एक। अगर सारे के परमाणु संख्या एक है, इसका मतलब क्या हुआ कि ये एक ही तत्व के सारे परमाणु हैं। तो हाइड्रोजन के सारे जो परमाणु हैं, हाइड्रोजन तत्व के सारे परमाणु वो समान होने चाहिए, डाल्टन ने ऐसा कहा, ऐसा कहा था डाल्टन के अकॉर्डिंग। लेकिन देखो ये अलग अलग है, ये परमाणु, ये परमाणु, ये परमाणु अलग अलग है। इसमें देखो एक द्रव्यमान संख्या है, इसमें दो द्रव्यमान संख्या है, इसमें तीन द्रव्यमान संख्या है। इसी को आप ऐसे बोल सकते हो कि इसमें कोई भी न्यूट्रॉन नहीं है वन एच वन में, इसमें एक न्यूट्रॉन है और इसमें दो न्यूट्रॉन है। बट डाल्टन के अकॉर्डिंग सारे में न्यूट्रॉनों की संख्या बराबर होनी चाहिए थी, यानी सारे जो परमाणु हैं ये एक समान होने चाहिए थे, अलग अलग नहीं होने चाहिए थे। तो जो समस्थानिक होते हैं वो एक ही तत्व के अलग अलग परमाणु होते हैं। एक कार बहत्तर किलोमीटर पर आवर की गति से चल रही है, ब्रेक लगाने के बाद इसे रुकने में चार सेकंड लगते हैं। यदि कार का द्रव्यमान एक हज़ार किलोग्राम है तो ब्रेक द्वारा लगाए गए बल का परिणाम क्या है? बल बराबर होता है द्रव्यमान गुने में त्वरण। देखो द्रव्यमान तो पता है एक हज़ार किलोग्राम, लेकिन त्वरण नहीं पता है। त्वरण बराबर एक सूत्र होता है, ये भी आपको पता होगा, v माइनस यू बटे में टी। अब यहाँ पर आप देखो द्रव्यमान है एक हज़ार किलोग्राम, v कितना हो जाएगा यहाँ पर जीरो हो जाएगा, क्योंकि लिखा है ना कि कार रुक जाती है चार सेकंड में। U कितना हो जाएगा बहत्तर किलोमीटर पर आवर, लेकिन यहाँ पर हम सेवेंटी टू नहीं डालेंगे, हमें आंसर चाहिए न्यूटन में जो कि एसआई मात्रक है। तो हर एक वैल्यू जब हम फॉर्मूला में डालेंगे तो वो एसआई मात्रक में होना चाहिए। तो इस बहत्तर किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में चेंज करने के लिए पाँच बट्टे अठारह से मल्टीप्लाई करेंगे, ये हमारा आ जाएगा बीस मीटर पर सेकेंड। तो ये हो जाएगा बीस मीटर पर सेकेंड, टाइम हमारा सेकंड में है ऑलरेडी, यहाँ पर चार, तो ये एक हज़ार और गुने में पाँच हो जाएगा, माइनस पाँच हो जाएगा, तो हमारा आंसर यहाँ पर माइनस पाँच गुने में दस पर पावर तीन न्यूटन हो जाएगा। ये माइनस क्या बता रहा है हमें? ये माइनस का मतलब आप ये मत समझना कि ये वैल्यू माइनस में है यानी कि बहुत छोटा है। यहाँ माइनस का मतलब ये होता है कि समय के साथ कार की जो गति है वो कम हुई है, या फिर बोल दो जो बल लगाया गया वो विपरीत दिशा में लगाया गया। विपरीत दिशा में बल लगेगा तभी तो कार रुकेगी, अदरवाइज वो नहीं रुकेगी। तो हमारा आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा। निम्नलिखित में से अल्ट्रासोनोग्राफी का उपयोग क्या है? अल्ट्रासोनोग्राफी को ही हम लोग अल्ट्रासाउंड बोल देते हैं जनरली, आपने सुना होगा अल्ट्रासाउंड क्यों करवाते हैं? इसका उपयोग माँ के गर्भ के अंदर भ्रूण के विकास की देखरेख के लिए किया जाता है। जो प्रेग्नेंट महिला होती है वो अक्सर अल्ट्रासाउंड करवाती है इसी चीज़ के लिए, जो एम्ब्रियो है गर्भाशय के अंदर उसके देखरेख के लिए। तो अल्ट्रासोनोग्राफी के अंदर कौन से साउंड का इस्तेमाल होता है? अल्ट्रासाउंड का इस्तेमाल होता है। यानी कि जो अल्ट्रासोनोग्राफी है इसमें साउंड वेव का इस्तेमाल होता है, ठीक है, ध्वनि तरंग का इस्तेमाल किया जाता है। उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे पद से ठीक उसी तरह संबंधित है जिस प्रकार दूसरा पद पहले से संबंधित है। रसायन विज्ञान, रसायन विज्ञान के अंदर हम लोग बोलते हैं पदार्थ का जो सबसे छोटा कण है वो है परमाणु। ऐसे ही जीव विज्ञान के अंदर हम लोग बोलते हैं मूलभूत संरचनात्मक क्रियात्मक इकाई कोशिका, है ना, डी हमारा आंसर। जब क्रिस्टल गर्म हो जाता है तो क्रिस्टलीकरण के जल का लोप हो जाता है और पदार्थ डैश अवस्था में बदल जाता है। जैसे मान लो कि ये कॉपर सल्फेट है, ये कॉपर सल्फेट है, तो अभी क्या है ये, इसमें देखो वाटर भी जुड़ा हुआ है, तो हम बोलेंगे कि ये हाइड्रेटेड फॉर्म है। ये क्या है? ये हाइड्रेटेड फॉर्म है। जब हम इसको गर्म करेंगे तो यहाँ से ये वाटर जो है ये लॉस हो जाएगा, जल के जो अणु है ये यहाँ से ख़त्म हो जाएंगे और सिंपली बचेगा ये। अब ये हो गया एनहाइड्रस फॉर्म। ये क्या हो गया? एनहाइड्रस फॉर्म, यानी कि निर्जलीय। रसायनज्ञ के लिए गणना की इकाई क्या है? रसायनज्ञ के लिए गणना की इकाई है मोल। ठीक है, मोल जो है ये पदार्थ के मात्रा को बताएगा। मोल क्या बताएगा? पदार्थ के मात्रा को। निम्न में से कौन सा समपरमाणुक अणु नहीं है? तो ये हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल, ये नाइट्रोजन का मॉलिक्यूल, ये फास्फोरस का मॉलिक्यूल। आप देखो ये जो मॉलिक्यूल है या फिर ये जो है या फिर ये जो है, ये सारे जो मॉलिक्यूल्स हैं वो एक ही टाइप के एटम से मिलकर के बने हुए हैं। हाइड्रोजन, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन एटम से नाइट्रोजन मॉलिक्यूल, दो नाइट्रोजन एटम्स, फास्फोरस, चार फास्फोरस एटम्स। यहाँ कार्बन डाइऑक्साइड का एक मॉलिक्यूल है जिसमें दो डिफरेंट एटम्स हैं, एक कार्बन का है और एक ऑक्सीजन का है, ये बाकियों से अलग है। न्यूटन के गति के नियमों का प्रकाशन वर्ष क्या था? न्यूटन के गति के जो तीन नियम हैं इनका प्रकाशन वर्ष है सिक्सटीन हंड्रेड एट्टी सेवन, तो डी हमारा आंसर। एक स्रोत तरंग से पॉइंट थ्री सेकेंड में चालीस शिखर जिसे हम लोग क्रस्ट बोलते हैं और चालीस गर्त जिसे हम लोग ट्रफ बोलते हैं बनते हैं, तरंग की आवृत्ति ज्ञात करें। पिछले ही वीडियो में मैंने आपसे कहा था आई थिंक कि एक सेकंड के अंदर जितने कंपन होते हैं या फिर जितने दोलन होते हैं या फिर बोल दो जितने चक्कर लगाए जाते हैं उसी को बोलते हैं आवृत्ति। एक सेकंड के अंदर मान लो कि दस चक्कर लगाए गए हैं या फिर दस कंपन हुआ या फिर दस दोलन हुआ, हम बोलेंगे कि आवृत्ति दस हर्ट्ज है एक सेकंड के अंदर। यहाँ आपसे दिया हुआ चालीस क्रस्ट है और चालीस ट्रफ है, तो आप यहाँ पर ये देखो, यहाँ से यहाँ ये आपका होता है आधा कंपन, आधा कंपन बोल दो या फिर आधा दोलन बोल दो या फिर आधा चक्कर बोल दो, और यहाँ से यहाँ फिर से आधा, यानी कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक, यहाँ से लेकर के यहाँ तक आपका एक कंपन हो गया। इस एक कंपन में देखो आप, एक क्रस्ट है और एक ट्रफ है, एक क्रस्ट है एक ट्रफ है, तो एक क्रस्ट प्लस एक ट्रफ बराबर एक कंपन, तो चालीस क्रस्ट और चालीस ट्रफ बराबर चालीस कंपन। समझ में आया? तो पॉइंट थ्री सेकंड लगते हैं चालीस कंपन करने में, तो एक सेकंड में कितना कंपन किया जाएगा, तो चालीस और बट्टे में पॉइंट थ्री हो जाएगा। यहाँ से हम पॉइंट हटाएंगे, ऊपर में जीरो हो जाएगा। इसी को सॉल्व करेंगे तो एक सौ तैंतीस दस, दशमलव में तीन तीन आएगा, एक सौ तैंतीस दशमलव में तीन तीन हर्ट्ज हो जाएगा। रसायन शास्त्र में मोल शब्द का परिचय किसने दिया? देखो कण आप ध्यान में मत रखना, मोल ध्यान में रखना कि मोल शब्द किसने दिया। मोल शब्द दिया ओस्टवाल्ड ने, सी हमारा आंसर हो जाएगा।
घर्षण द्वारा किया गया कार्य डैश होता है। घर्षण द्वारा किया गया कार्य ऋणात्मक होता है। सी हमारा आंसर हो जाएगा। आपने जब भी पढ़ा होगा अपने एग्जाम के लिए घर्षण द्वारा किया गया कार्य क्या होता है तो आपने ऋणात्मक ही पढ़ा होगा, और मैं भी ऋणात्मक ही पढ़ाता हूँ। जब भी मैं आप लोगों के लिए वीडियो बनाता हूँ तो घर्षण द्वारा किया गया कार्य ऋणात्मक बताता हूँ। लेकिन सच तो ये है कि घर्षण द्वारा किया गया कार्य जो होता है वो नेगेटिव भी हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है, जीरो भी हो सकता है। लेकिन आपके एग्जाम में सवाल इसी प्रकार आते हैं और विकल्प भी कुछ ऐसा ही होता है, धनात्मक, उदासीन, ऋणात्मक, शून्य। आंसर आपको ऋणात्मक पर ही टिक मारना है। अगर मान लो एक विकल्प ऐसा हो कि धनात्मक भी हो, ऋणात्मक भी हो, शून्य भी हो, और एक विकल्प ऐसा हो जिसमें लिखा हो इनमें से कोई भी हो सकता है, तब आपको आंसर वही मारना पड़ेगा टिक कि इनमें से कोई भी हो सकता है, क्योंकि जो घर्षण बल द्वारा किया गया कार्य है वो ऋणात्मक, धनात्मक और जीरो कुछ भी हो सकता है। बट मैंने तो यही देखा हुआ है कि आपके एग्जाम में जब सवाल पूछे जाते हैं तो वहाँ ऋणात्मक को ही टिक मारा जाता है, इसलिए मैं भी जब भी बताता हूँ तो ऋणात्मक ही बताता हूँ, वरना क्या होगा, नंबर कट जाएंगे आपके। अधातुओं का व्यापक उपयोग डैश में होता है। अधातुओं का व्यापक उपयोग किस में होता है, इन चार विकल्पों में से बताना है। तो जो बॉयलर होता है, हवाई जहाज या फिर कोई मशीनरी, इन सब में धातुओं का इस्तेमाल ज़्यादा होगा, अधातुओं का कम होगा। खाद के रूप में अधातु का इस्तेमाल ज़्यादा होगा। अमोनियम सल्फेट का रासायनिक सूत्र है। अमोनियम आयन पे कौन सा चार्ज होता है ये बता दो। अमोनियम आयन पर होता है प्लस वन चार्ज, यानी कि अमोनियम आयन एक धनायन है, ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा। सल्फेट आयन पर होता है माइनस टू चार्ज। मैंने आपसे पहले भी कहा हुआ है कि अगर आपको फॉर्मूला लिखना हुआ कंपाउंड का तो क्या करेंगे, जो चार्ज है उसको आप नीचे लिख दो, साइन हटा करके लिखना है, साइन मत लिखना यहाँ पर। यहाँ पर टू माइनस है तो सिंपली टू लिख दो, क्रिस क्रॉस करवा दो तो एन एच फोर का हॉल ट्वाइस और एस ओ फोर हो जाएगा, वन है तो हम लिखते नहीं है, सिंपली ये हो जाएगा बी हमारा आंसर। डैश उत्तक में मैट्रिक्स होते हैं और कोशिकाएं मैट्रिक्स में सन्निहित होते हैं, यानी कि मैट्रिक्स में धसे होते हैं या फिर बोल दो मैट्रिक्स के बीच में होते हैं। तो आंसर हमारा संयोजी उत्तक हो जाएगा। मैट्रिक्स बोले तो कोशिका के बाहर जो पदार्थ होते हैं। निम्न में से क्या हाइड्रोकार्बन का एक उदाहरण है? हाइड्रोकार्बन बोले तो उसमें क्या होगा, केवल कार्बन और हाइड्रोजन। तो यहाँ हमारा आंसर मीथेन हो जाएगा। मीथेन का फॉर्मूला होता है सी एच फोर, यहाँ केवल कार्बन और हाइड्रोजन है। डैश मांसपेशियाँ शरीर के सभी अंगों में रक्त पंप करके पहुंचाने में हृदय की सहायता करती है, जिसमें लयबद्ध संकुचन और विश्राम की आवश्यकता होती है। पिछले ही वीडियो में आपने देखा था कार्डियक मसल, ठीक है, कार्डियक मसल यानी कि हृदय की मांसपेशी। आपसे मेरा एक सवाल है, आपसे मेरा सवाल ये है, उस धमनी का नाम क्या है उस धमनी का नाम क्या है? धमनी में आप जानते हो कि शुद्ध रक्त बहता है, तो उस धमनी का नाम क्या है जो हृदय की मांसपेशियों में रक्त लेकर के जाती है? उस धमनी का नाम बताइए जो हृदय की मांसपेशियों में रक्त लेकर के जाती है। मेंडलीव की आवर्त सारणी में लंबवत लंब रूप स्तंभों को डैश और क्षैतिज पंक्तियों को डैश कहा जाता है। मेंडलीव की आवर्त सारणी बोल दो या फिर जो आधुनिक आवर्त सारणी है उसमें भी जो ऐसे लंबवत स्तंभ है इसे हम लोग बोलते हैं समूह, और जो ऐसे हैं क्षैतिज पंक्तियां उसे बोलते हैं आवर्त। बी हमारा आंसर हो जाएगा। अवक्षेपण या फिर बोल दो प्रेसिपिटेशन अभिक्रिया डैश उत्पादित करती है। अगर आपको याद हो दोहरी विस्थापन अभिक्रिया, बेरियम क्लोराइड सोडियम सल्फेट में बेरियम सल्फेट जो सॉल्ट का निर्माण होता है वो प्रेसिपिटेट होता है, अवक्षेप होता है। और अवक्षेप क्या बताया था मैंने, ये जल में घुलनशील नहीं होते हैं, अघुलनशील होते हैं। समुद्र में निम्न में से कौन सी ऊर्जा पाई जाती है? समुद्र में जो ऊर्जा पाई जाती है उनमें ज्वारीय ऊर्जा, समुद्र तरंग ऊर्जा, sea wave energy and sea thermal energy, समुद्र तापीय ऊर्जा, ये सारे ऊर्जा समुद्र में पाए जाते हैं। पित्ताशय में पथरी और ट्यूमर आदि असामान्य कमियों का पता लगाने में सोनोग्राफी सोनोग्राफी बहुत उपयोगी है। इस तकनीक में डैश का उपयोग होता है। सोनोग्राफी का मतलब ही यहाँ पर वही है, अल्ट्रासोनोग्राफी, ठीक है, अल्ट्रासोनोग्राफी जिसमें अल्ट्रासाउंड का इस्तेमाल होता है, यानी कि साउंड वेव का इस्तेमाल होता है। बी हमारा आंसर। डैश का उपयोग कर दुर्बल अम्ल और प्रबल अम्ल के बीच विभेद किया जा सकता है। ये सारे जो सूचक हैं ये आपको ये तो बता देगा कि अम्ल है या नहीं है, ये जरूर बता देगा कि अम्ल है या नहीं है, लेकिन ये अम्ल कितना मजबूत है, कितना कमज़ोर है, ये नहीं बता पाएगा। ये सारे जो सूचक हैं ये बताने का काम करेगा सार्वत्रिक सूचक, यूनिवर्सल पीएच इंडिकेटर। चंद्रमा की सतह से लाए गए चट्टान पर क्या असर होगा? आप जानते हो कि जब हम पृथ्वी से चंद्रमा पर जाते हैं तो भार में कमी आती है, भार में कमी आती है क्योंकि चंद्रमा पर चंद्रमा पर जी का वैल्यू जितना पृथ्वी पर है उसके एक बट्टा छः हो जाता है, इसीलिए। लेकिन यहाँ पर उल्टा दिया हुआ है कि चंद्रमा की सतह से हम एक चट्टान को पृथ्वी पर लाएंगे तो क्या होगा, भार में वृद्धि हो जाएगी, भार में वृद्धि हो जाएगी क्योंकि पृथ्वी पर जो जी का वैल्यू होगा चंद्रमा पर जो होगा उसका छः गुणा होगा, यहाँ से आप देख सकते हो। तो इसके भार में वृद्धि हो जाएगी, द्रव्यमान में कोई परिवर्तन नहीं होगा, इसके भार में केवल परिवर्तन होगा। भार में कितना परिवर्तन हो जाएगा, जितना चंद्रमा पर था उसके छः गुणा हो जाएगा। निम्न में से किस पशु में छोटी आंत सबसे छोटी होती है? यानी छोटी आंत की जो लंबाई है सबसे छोटी होती है इन सब में।
जो शाकाहारी जानवर होते हैं, जो शाकाहारी जानवर होते हैं जैसे कि गाय, खरगोश, बकरी, ये सब, इनकी छोटी आंत की लंबाई अधिक होती है मांसाहारी जानवर की तुलना में। हमारा आंसर यहाँ पर शेर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर हमें पूछा था कि कौन आ, किसके पास सबसे छोटी छोटी आंत है। जो शाकाहारी जानवर होते हैं वो प्लांट्स खाते हैं। प्लांट्स में आप जानते हो कि सेलुलोज भरपूर मात्रा में होता है। जो सेलुलोज पॉलीसेकेराइड है, एक कार्बोहाइड्रेट है, पॉलीसेकेराइड है, ये भरपूर मात्रा में होता है। इस सेलुलोज को पचाने में शाकाहारी जानवरों को टाइम लगता है, इसको पचाना है तो इसमें टाइम लगेगा, इसीलिए छोटी आंत की लंबाई जो शाकाहारी जानवर होते हैं उनमें अधिक होती है। सेलुलोज को तोड़ने वाला जो एंजाइम होता है उसे हम लोग सेल्यूलेज बोलते हैं, सेल्यूलेज बोलते हैं। ये सेलुलेज एंजाइम सेलुलोज को तोड़ेगा। देखो ये जो गाय है, खरगोश है, बकरी है, या फिर बोल दो कि जो भी शाकाहारी जानवर है जो सेलुलोज को पचा पा रहा है, उनके बॉडी के अंदर भी ये एंजाइम उनके बॉडी के पार्ट्स द्वारा नहीं बनाए जाते हैं। यानी कोई भी ऐसा जानवर नहीं है जिनके बॉडी पार्ट्स खुद इस सेलुलेज एंजाइम को बनाए, कोई भी ऐसा जानवर नहीं है। तो फिर कौन बनाता है? ये बनाता है सिम्बायोटिक बैक्टीरिया। कुछ सिम्बायोटिक बैक्टीरिया होते हैं, कुछ सहजीवी जीवाणु होते हैं इन शाकाहारी जानवर के आमाशय में जो इस एंजाइम को बनाते हैं और इसी के मदद से ये सेलुलोज को डाइजेस्ट कर पाते हैं। हम मनुष्य सेलुलोज को डाइजेस्ट नहीं कर पाते हैं क्योंकि हमारे आमाशय में ये बैक्टीरिया नहीं पाए जाते हैं। न्यूटन के गति का दूसरा नियम, जड़त्व का नियम, ये न्यूटन के गति का पहला नियम होता है। न्यूटन की गति का पहला नियम को ही हम लोग जड़त्व का नियम भी कहते हैं। ये नहीं होगा। बल के प्रभावों को समझने में सहायक, बल का कितना प्रभाव है ये हमें न्यूटन के गति के दूसरे नियम से पता लग जाएगा। न्यूटन के गति का जो दूसरा नियम है ये हमें बल का परिमाण देता है, तो वहाँ से हमें समझ में आ जाएगा कि बल का प्रभाव कितना है। यदि एक वाहन की क्षमता 50% है और वाहन का आउटपुट 4500 जूल है तो वाहन को प्रदान की गई इनपुट ऊर्जा है। मतलब कोई वाहन है, इसकी जो एफिशिएंसी है ये 50% है। इसका मतलब ये हुआ कि जितनी एनर्जी आप इसको दोगे इसमें से 50% ये यूज करेगा, यानी आउटपुट आपको केवल 50% ही मिलने वाला है। मतलब अगर आप इसको 100 जूल दोगे तो केवल 50% ही आपको ये आउटपुट देगा, यानी 50 जूल ही ये आपको देगा, बाकी सारे बर्बाद हो जाएंगे इसके अंदर। यूज कितना किया जाएगा? मात्र 50 जूल, यानी कि आउटपुट आपको मिलेगा केवल 50 जूल का, इनपुट आपने दिया था 100 जूल। यहाँ देखो आपको आउटपुट दे रखा है कि 4500 जूल है, तो ये जो 50% बर्बाद होने के बाद मिला होगा 4500 जूल, यानी आउटपुट कितना रहा होगा? 9000 जूल, 9000 जूल।
किसी वस्तु को ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर फेंका गया और भूमि से अधिकतम ऊंचाई h तक पहुंची, इसके ऊपर जाने के दौरान ऊंचाई h के एक बटा चार पर वस्तु में डैश होगी। जब हम किसी वस्तु को ऊपर फेंकते हैं तो मैक्सिमम हाइट पर पहुंचने के बाद, मैक्सिमम हाइट पर पहुंचने के बाद जो गतिज ऊर्जा होती है ये जीरो हो जाती है, जो स्थितिज ऊर्जा होती है ये अधिकतम हो जाती है, मैक्सिमम हो जाती है। जो मिड पॉइंट होता है, मान लो टोटल हाइट अगर h है जो यहाँ पर लिखा हुआ है तो इसका मिड पॉइंट क्या होगा, h बाई टू होगा। यहाँ पर गतिज ऊर्जा बराबर स्थितिज ऊर्जा होते हैं, यहाँ पर गतिज ऊर्जा और स्थिति स्थितिज ऊर्जा आपस में बराबर होते हैं। इस मिड पॉइंट से नीचे गतिज ऊर्जा अधिक होती है, स्थितिज ऊर्जा कम होती है। इस मिड पॉइंट से ऊपर स्थितिज ऊर्जा अधिक होती है, गतिज ऊर्जा कम होती है। तो हमारा आंसर होगा कम स्थितिज ऊर्जा और अधिक गतिज ऊर्जा, क्योंकि हमसे एक बट्टा चार पर पूछा है तो एक बट्टा चार क्या होगा, इतने हाइट का, इस एच बट्टा एच बाई टू हाइट का जो हाफ होगा ये होगा एच बाई फोर, यानी कि इतना का मिड पॉइंट। एक चीज़ आप यहाँ पर यह भी ध्यान में रखो कि इस पूरे हाइट पर, इस पूरे हाइट में आप किसी भी पॉइंट पर, किसी भी पॉइंट पर, किसी भी पॉइंट पर आप चेक करोगे तो kinetic energy plus potential energy यानी गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा का जो सम होगा ये नियत होगा, कांस्टेंट होगा, नहीं बदलेगा। यानी आप इसको बोल सकते हो जो यांत्रिक ऊर्जा है ये नियत रहती है। फॉर एग्जाम्पल मान लो यहाँ पर गतिज ऊर्जा बराबर स्थितिज ऊर्जा कुछ ऐसा था कि 30 जूल गतिज ऊर्जा, 30 जूल स्थितिज ऊर्जा, क्योंकि दोनों बराबर है तो टोटल कितना हो गया 60 जूल। इस वाले स्थान पर मान लो कि जो गतिज ऊर्जा है ये आपका हो जाएगा यहाँ पर 40 जूल, क्योंकि गतिज ऊर्जा अधिक होने वाली है, टोटल तो 60 ही जूल है। तो अगर इस गतिज ऊर्जा 40 जूल है तो स्थितिज ऊर्जा कितनी होगी, 20 जूल होगी। टोटल सम कितना 60। यहाँ पर आ जाओ, यहाँ पर अगर स्थितिज ऊर्जा मान लो कि 50 जूल है तो गतिज ऊर्जा कितनी हो जाएगी, 10 जूल, टोटल सम 60 जूल। यही मैं आपसे कहना चाह रहा हूँ कि आप किसी भी पॉइंट पर चेक करोगे तो टोटल जो मिलने वाला है वो 60 जूल ही मिलेगा, टोटल चेंज नहीं होगा। यांत्रिक ऊर्जा नियत रहेगी हर स्थान पर, ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा। एक तत्व का विन्यास 2 8 1 है, इसे डैश में शामिल किया जाता है। तीन कोश है, पहला कोश, दूसरा और तीसरा। जितने कोश उतना ही आवर्त संख्या, यानी कोशों की संख्या बराबर आवर्त संख्या। तो तीन कोश है तो तीसरे आवर्त में, तृतीय आवर्त में समूह एक हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर संयोजी इलेक्ट्रॉन एक है। संयोजी इलेक्ट्रॉन अगर एक हो या फिर दो है, दो हो तो समूह संख्या एक और दो हो जाएगा, हमारा आंसर सी हो जाएगा। अगर संयोजी इलेक्ट्रॉन दो से ज़्यादा है तो हम लोग क्या बोलेंगे, उसमें दस जोड़ेंगे, वही हमारा समूह का संख्या हो जाएगा। जैसे कि मान लो संयोजी इलेक्ट्रॉन अगर तीन होता तब हम तीन समूह संख्या नहीं बोलते, हम इसमें दस जोड़ते और तेरह बोलते हैं। लेकिन अगर एक है तो समूह एक हो जाएगा, दो है तो समूह दो हो जाएगा। कार्य में डैश, कार्य एक अदिश राशि है, कार्य एक अदिश राशि है तो इसमें केवल परिमाण होगा, दिशा नहीं होती है।
तो ये हमारा समाप्त होता है ये वीडियो, और ये पार्ट 49 के साथ जो हमारा वॉल्यूम 2 है ये हो चुका है आ, समाप्त, ये हो चुका है समाप्त। ये टेलीग्राम चैनल का लिंक है, ये आप इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, यहाँ पर क्विजेज डाले जाते हैं जिससे आपकी प्रैक्टिस हो सकती है। और आप लोगों से एक विनम्र निवेदन है कि वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो लाइक कर दिया करो यार, लाइक कर दिया करो। जब आप लोग लाइक करते हैं तो एक अंदर से अपने अंदर एनर्जी आती है कि हाँ मुझे वीडियो बनाने हैं। लाइक्स नहीं मिलते हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि वीडियो आप लोगों को अच्छा नहीं लग रहा है, तो इससे मेरे अंदर की जो एनर्जी है ये ख़त्म होने लगती है। वीडियो बनाने में मुझे मज़ा नहीं आता है, मुझे ऐसा लगता है कि जैसे समय की बर्बादी है, आप लोगों को तो अच्छा लग ही नहीं रहा है। मैं देख रहा हूँ कि इन दिनों 4 घंटे 5 घंटे हो जाते हैं लेकिन हज़ार व्यूज भी नहीं आते हैं, हज़ार व्यूज भी नहीं आते हैं। इसका मतलब यही हुआ ना कि आप लोगों को वीडियो अच्छा नहीं लग रहा है। तो कभी-कभी मैं सोचता हूँ कि इस सीरीज़ को बंद कर दिया जाए क्योंकि आप लोगों को पसंद नहीं आ रहा है। जितने एक्साइटेड आप थे एक टाइम में इस सीरीज़ के लिए, अब नहीं है। इसलिए प्लीज़ वीडियो को लाइक किया करें और थोड़ा सा इस चैनल को सपोर्ट कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you so much.